2 दिन पहले मैं एक कोबरा सांप को पकड़ने गया था, तब वहां के लोगों की बातें सुनकर मैं हैरान हो गया। हालांकि उस कोबरा सांप को हम पकड़ नहीं पाए थे, क्योंकि उस कोबरा सांप को वहां छुपने के लिए बहुत सी जगह उपलब्ध थी। जब हम उस कोबरा सांप को पकड़ने में नाकामयाब हुए, तब वहां के लोग बताने लगे कि आप इस कोबरा सांप को पकड़ ही नहीं सकते। आपसे पहले भी कई सारे snake रेस्क्यूअर्स ने इस कोबरा सांप को पकड़ने का प्रयास किया, लेकिन वह भी नाकामयाब हुए, क्योंकि उन लोगों का कहना है कि पिछले 100 सालों से यह कोबरा सांप दिखाई देता है और तुरंत गायब हो जाता है। मैंने उन लोगों के मुंह से उस कोबरा सांप के बारे में कई सारे किस्से भी सुने। उनमें से कोई कहता था कि वह 500 साल पुराना सांप है, तो कोई कहता था धन की रक्षा करने वाला सांप है, तो कोई कहता था वह इच्छाधारी नागिन है। मैंने उन लोगों को बहुत समझाने का प्रयास किया कि भाई ऐसा कोई सांप नहीं होता है, लेकिन उल्टा उन्होंने मुझे ही बताया कि आप अपना किताबी ज्ञान अपने पास ही रखिए। इससे तो यह बात पता चलती है कि आज भी ग्रामीण इलाकों में सांपों के प्रति कई सारे मिथक प्रचलित है। इनमें से सबसे बड़ा मिथक है सांपों की उम्र को लेकर। मैंने सुना है कि जब कोई कोबरा सांप 100 सालों तक जीवित रहता है तो उसके बाद वह किसी भी रूप को अपनी इच्छा अनुसार धारण कर सकता है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस प्रकृति ने हर जीव की आयु मर्यादा निश्चित की हुई है। किसी भी सांप की औसतन उम्र 15 से 20 साल ही होती है, तो कोई सांप 100 सालों तक कैसे जीवित रह सकता है? कोबरा सांप की औसतन उम्र 15 से 20 साल होती है, यानी अगर कोई कोबरा सांप 20 साल तक जीवित रहता है तो उसके बाद उस कोबरा की मृत्यु निश्चित है। अजगर यानी इंडियन रॉक पाइथन 40 से 45 साल तक जीवित रह सकता है। हमारे देश में सबसे अधिक जीने वाला सांप होता है the king cobra. King cobra 45 से 50 साल तक जीवित रह सकता है। इसलिए दोस्तों, अगर आपके आजू बाजू में कहीं पर भी सांपों की उम्र को लेकर चर्चा होती है तो आप उन्हें बताने का प्रयास करें कि कोई भी सांप 50 साल के ऊपर जीवित नहीं रह सकता। धन्यवाद।